उत्तर प्रदेश के बहराईच जिले में आदम खोर भेडियों का आतंक भी जारी है भेडियों को पकड़ने के लिए प्रुशासन पूरी तरह से आक्टिव है अब तक चार भेडियों को पकड़ा जा चुका है रिपोर्ट्स की माने तो दो भेडिये अभी कैद से बाहर हैं गरीब पचास गाउं खौफ में हैं गहीं भेडिया हमला ना कर दी इस डर से गाउंवालों की जिन्दकी थम गई है बच्चे स्कूल नहीं जा रही मच्चूर काम पर नहीं जा रही और किसान खेती नहीं कर पा भेडिये के हमले में दस लोगों की जान गई कई लोग जखमे हुई पर सवाल है भेडिये आदम खौर कैसे बने आदम खौर यानि आदमी को खाने वाला ये शब्द किस जानवर के लिए इस्तमाल किया जाता है आज हम इस पूरे गड़त को समझेंगे सीधा एक्सपोर्ट से इसके लिए लोकल रिटीन ने पीली भीट के एक्सपोर्ट की शबागरवाल से बात की उन्होंने क्या क्या कहा आईए आपको सुनाते हैं लेकिन नौर्मली ये तो बड़ी एक पेक्यूलियर सी इंसिदेंट है वहां वहराइज में नौर्मली टाइगर्स का या लेपर् और उस पे आदमखुर आप रही किरें कि आदमखुर एक बड़ा कॉमन सब्ड हो जाएए लिकिन आदमखुर डीकले करने की कई केंडिशन से अडिखेर्स हैं तो जितने भी बाकि टाइगर्स या लेपड वो उसको सर्वाइब करने लिए तो ऐसे में उसको स्ट्रे करना पड़ता है वो उसकी टॉलिग शुरू हो जाती है विले जेरिया में डॉप्ट फील्ड में आकर लेखता है और जो इजी प्रेय में स्ट्रे केटल भी हो सकता है यह होता है और अगर आदमी कि उसको मालम होता कि कि वो आदमी को चेस करना शूरू बिए उसको चेस कर रहा है उसको अधे ही वो अटक करने के साथ साथ कर लेगाँ अगर यह रिप्लिकेशन उसका दो या तीन बार है तो आप उसको मैरीटर कह सकते हैं गाउं वालों ने भक्ती का सहारा लिया है तरसल गाउं में सीता राम कजा भवन और पाठ पुजा किया जा रहा है ताकि भेडियों के हमलों पर लगाम लगे लोकली टीम के लिए पिलिपीट से सुरिजित अवस्थी की रिपोर्ट